लोकआस्था के महापर्व छठ की तैयारी शुरू। स्वास्थ्य मंत्री Banna Gupta ने लिया जमशेदपुर पश्चिम के नदी घाटों का जायजा। युद्ध स्तर पर तैयारी तेज करने के अधिकारियों को दिए निर्देश। लोक आस्था के महापर्व छठ को लेकर प्रशासनिक तैयारियों का जायजा लेने स्वास्थ्य सह आपदा प्रबंधन मंत्री Banna Gupta गुरुवार को जमशेदपुर पश्चिम के नदी घाटों पर पहुंचे। इस दौरान मंत्री के साथ जमशेदपुर अधिसूचित क्षेत्र समिति जुस्को एवं पुलिस प्रशासन के आला अधिकारी भी मौजूद रहे। स्वास्थ्य मंत्री ने सभी संबंधित पदाधिकारियों को छठ से पूर्व सभी छठ घाटों को तैयार करने का निर्देश दिया। उन्होंने कहा कि व्रतियों एवं श्रद्धालुओं को किसी तरह की कोई परेशानी न हो, इसका विशेष ख्याल रखा जाए। उन्होंने कहा कि जमशेदपुर पश्चिम विधानसभा के अंतर्गत पड़ने वाले तमाम छठ घाटों को छठ महापर्व से पूर्व तैयार कर लिए जाएंगे। व्रतियों को किसी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। उन्होंने श्रद्धालुओं से जिला प्रशासन को सहयोग करने की अपील की। INDIA NEWS VIRAL Bihar JHARKHAND के लिए अफरोज मल्लिक की रिपोर्ट।
लोक आस्था का महापर्व छठ हम सारे लोग बड़े पवित्रता के साथ इसको मनाते हैं और आप सभी लोग इसके साक्षी हैं कि ये इलाका बड़ा ख़राब था। आपने पल पल की इसके रिपोर्टिंग की है और आपके पास बहुत सारे इसके फुटेज मौजूद होंगे। आज पहले से बहुत बेहतर और एक समतल और साफ़ सुथरा दिख रहा है, लेकिन अभी भी इसमें गुणवत्तापूर्वक सुधार की आवश्यकता है। चूँकि लोक आस्था का महापर्व हमारे बिल्कुल करीब है, तो हमने विशेष पदाधिकारी महोदय हैं, उनसे निवेदन किया है। हमारे सुनारी के इंस्पेक्टर साहब हैं, उन्हीं का ये क्षेत्र पड़ता है, तो सारे लोग मिलकर इसको काम करेंगे और काम करके इसको साफ़ सुथरा करते हुए सभी लोगों को यहाँ एक बराबर डिस्ट्रीब्यूशन कर देंगे, ताकि किसी को कोई बहुत बड़ी जगह नहीं, किसी को कोई छोटी जगह नहीं, सबके लिए एक सामान्य जो है आठ बाई दस का एक जगह उनके लिए सुनिश्चित कर दी जाएगी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस पवित्र पर्व को मना सकें। और इसमें जितनी भी ये अभी जो थोड़ा बहुत आप गंदगी देख रहे हैं, इसको भी साफ़ सफाई करने का युद्ध स्तर पे काम चालू हो जाएगा। एक तो ये दुमनी का घाट है, दूसरा सती घाट है, तीसरा नील सरोवर है, फिर शास्त्री नगर का घाट है, फिर हमारे मानगो के कई एक घाट हैं, कुंवर बस्ती है, फिर वो सूर्य मंदिर है हमारा गौड़ बस्ती के पास है। तो कई जगह ऐसे हमारे घाट हैं जहां पर अभी सफाई की ज़रूरत है। अभी मैं इधर कदमा में, सुनारी में तीन चार जगह देखूंगा, फिर मानगो भी मैंने अभी विशेष पदाधिकारी को बुलाया है, मानगो भी मैं जा रहा हूँ, तो मानगो भी देखूंगा और जो आवश्यक दिशा निर्देश हैं वो हमने दिए हैं। हमने हमारे माननीय उपायुक्त महोदय को भी इस बात से उनको अवगत करा दिया है और हमारे उपायुक्त भी बड़े संवेदनशील और बड़े अच्छे अफसर हमारे ज़िले में आए हैं। उपायुक्त हैं, एसएसपी साहब हैं, सभी प्रशासनिक अधिकारी, एसडीएम साहब हैं, डीडीसी साहब हैं, सब यंग टीम है और सबके मन में काम करने की तमन्ना है। और मैं समझता हूँ कि सब मिलकर यदि काम करेंगे तो ये बहुत ही बेहतर हो जाएगा और हम सारे लोग इस लोक आस्था के पर्व को, दीपावली को, बल्कि मैं तो आपके माध्यम से लोगों से ये निवेदन करूँगा कि यहाँ पर लोग आएँ और आकर इस प्रकृति की, इस संपदा का समर्थन भी करें, संवर्धन भी करें और अपने को भी शारीरिक रूप से बलिष्ठ और मजबूत करें, क्योंकि उनको जो नेचुरल उनका जो जीवन है, जो नदियों पर, पहाड़ों पर जो स्वाभाविक जीवन होता है, उसका आनंद लें। और यहाँ तो हम लोग बहुत सुंदर पार्क वगैरह भी बनाने की सोच से आगे बढ़ रहे हैं, तो यहाँ बैठने की भी व्यवस्था कर रहे हैं, लाइट की व्यवस्था कर दी गई है। तो जब लोग यहाँ हमारे नौजवान आएंगे, दौड़ेंगे, हमारे बुजुर्ग आएंगे, हमारी माँ बहन आकर इधर इलाके में घूमेंगी फिरेंगी, तो उनको भी शारीरिक रूप से लाभ भी होगा और हम इस लोकआस्था के महापर्व को भी अच्छे से मनाएंगे।
ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि हर खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।